तो हेलो दोस्तो स्वागत है मेरे यूटूब चैनल इंडियन फ्लाइंग बर्ड में तो कैसे आप सब दोस्तो अभी मैं हूँ उत्तर प्रदेश के आजमगर जिले के एक गाउं में हूँ और दोस्तो यहां बिलकुल ही जो भारत देश का जो गाउं बसता है जहां ग्रामीड छेतर है वहां पर मैं हूँ दोस्तो और दोस्तो मेरे पीछे आप देख रहे हैं घर जो की पहले के समय के जो घर थे जिसमें की मिट्टी की दिवाल होती थी और साथ में उपर जो टाइल जो का जो एकी छत हुआ करता था वो सब है दोस्तो तो आएए आप सब को दिखाते हैं और घुमाते हैं आपको भारत देश का प्यारा सा गाउं दोस्तो जिसमें आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा सायद कुछ देर में यानि कि कुछ सालों में ऐसा कुछ है जो मिट् तो दोस्तो आप ये देख सकते हैं गवमाता गवमाता का बच्चा एक छोटा सा साथ में इदर गवमाता चारा खाते हुए और ये दोस्तो इक store बना वो सामने बना हुआ है तो इस तरह से दोस्तों बिलकुल ग्रामीड छेतर जो की लोग जो की ग्रामीड में बसते हैं वो सब है दोस्तों तो आप यह देख सकते हैं जो हाथ से चारा काटने वाली मसीन आप यह देख सकते हैं यहाँ पर चारा जो की काटा जाता है और साथ में जो एकी सामने आगे खेत देख रहे हैं सामने खेत ही आपको नजरा रहा है ये सामने आप देख रहे हैं ये जामुन का पेड़ है साथ में आम का भी पेड़ है अमरूद लगा हुआ है और नल दोस्तों यहां की जो नल होते हैं आप देख सकते हैं इस तरह इसके नल होते हैं बग्याई आपको दिखाते हैं जो घर होते हैं पहले के समय के यानि जो ग्रामीड में जो कच्छी मकान हुआ करते हैं वो सब ये दोस्तो ये आप देख रहे हैं जो छपड होता है ये बहुत अगर एक बार जो इसको बनाते है करीब दो साल तक ही चलता है और इसकी खास बात रोटी पक रही है आप देख सकते हैं चलिए आई आगे आपको दिखाते हैं दोस्तो चलिए को इस पुराने और खुपसूरत प्यारे से मकान के अंदर चलते हैं और अंदर कईसे क्या इस ट्येक्चर कैसे पहले के समय में जो बनायेगे वो आपको दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं यह इसका है इसका इंट्रे एAtえー देख बिल्कुल छोटा सा दरवाजा लगा हुआ है और इस प्यारे से मकान में हम इंटर किये और जैसे इंटर किये तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह मैं आपको दिखा रहा हूं इसको इस वीडियो को पूरा आप दिखेगा आपको बहुत मजाएगा और बहुत आपको रखने के लिए यहां माता की फोटो है और यह जो तक्षत होता है वो है और यह देख सकते हैं दोस्तों डबल फ्लोर है इसके उपर अनाज ग्यों धान चावल यहां पर रखा जाता है बहुत सा जिसे और भी सब चीज यहां रखी जाती है और निची सब समान रखा हुए ह आप देख सकते हैं वहां समय इंटर किया चाथ मैं इससे गैलरी में आया और फिर इसके बाद दोस्तों यहां से हम आंगन में प्रिवेस करते हैं आप यह देख सकते हैं हैं अभी मैं आंगन में आ चुका हूँ और आप देख रहे हैं ये ऐसे घर दोस्तो उत्तर प्रदेश यनि कि अपने भारत देश के गाउं में ऐसे घर बसते हैं जो है कि जिसमें काफी जो है कि ऐसे घरों में जब पहले के समय लोग रहते थे तो क्या था कि उनमें बहुत प्यार था आपसी प्यार था आप देख सकते हैं मैं अभी आंगन में खड़ा हूँ और आप देख सकते हैं कि एक कमरा इधर हो गया और एक आप देख सकते हैं ये क साथ में इधर भी है और इधर भी और इधर भी और ये बरामदा जासा था फिर हम सिधा इसके अंदर आएं तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि पहले के समय के जो घर हुआ करते थे उसमें जो परिवार हुआ करता था दोस्तों उस परिवार में बहुत आपसी प्रेम था और ब वाली अव फिलिंग नहीं रही जैसे पहले वाले मकान में जो रहते थे और जो है कि आपसी भाई चारा परेम भाव था लेकि अब नहीं रहा दोस्तो तो आप देख सकते हैं कि ये मकान जो रूलर मकान है बेटा इधर से निकल सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं इंट्री मेरी उधर से हुई थी फिर आंगन में और एक गैलरे से हम इधर जा सकते हैं इधर दोस्तों काफी अंदर तक कहलेगी थोड़ा अंधेरा है तो दोस्तों अभी मैं आंगन से में बाहर आ चुका हूँ अभी देख सकते हैं तो ये अमीदस बाहर जा सकते हैं तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि जो पहले के समय में जो मकान या जो घर हुआ करते थे उस समय दोस्तों कितना लोग कम पैसें में कम संसाधन में जो की अपना जीवन बहुत ही अच्छे से प्यार से गुजारते थे लेकिन आज लोगों के पास जितना ही जादा संसाधन या साधन जितना कुछ हो गया उसके बाद भी लोगों के पास कम ही रहता है दोस्तों लेकिर पहले के समय में लोग ऐसे घरों में रहा कर जो है कि अपना जीवन बहुत प्यार से आपसी भाईचारा या प्यार से मौबबसी या एक जुट होके अपना जीवन बिताते थे दोस्तों क्या है कि जब भी अपने उत्तर प्रदेश की आप किसी गाउं में जब जाएंगे किसी के घर पर जाएंगे तो आपको दोस्तों बगाईदा गुड होता है जो देशी गुड होता है या बिस्कृट होता है तो वो देखे आपको पानी जो है कि पानी साथ में देंगे क्या होता है दोस्तों हम कई जगें हम लोग गय जाते हैं ख्या होता है कि भी देखा जाता है कि पानी से पकड़ा देते हैं तुपर जो गां के थो वेकलतान से आपको कोई भी मीठा हो Jani या ङुरा हो चाए बिस्कृट हो वो आपको दे भी जाता है तो दोस्तों यह जोन होता है इस तरह सिक्किया जाता है तो जो आंगन है इसके बीच में भी आंगन है और चलते हैं अंदर दिखाते हैं आपको बाकी दोस्तो इसमें अभी लोग रहते हैं यह देखी दोस्तो सेम कॉपी है लेगी पुराने जो जबाने में यह सा हुआ करता था आप देख सकते हैं इसके नीचे जो है कि वो निकालने के लिए चाहिए इसमें घ्यों रखो चाहिए अब धान रखो कुछ भी आप रख सकते हैं तो दोस्तों उपर ढ़कन सब बना हुआ है मिट्टी का ही ह और इसमें बगयादा आप रख के काफी देर तक एक्स्टोर कर सकते हैं जब आपको निकालना हो तो आप यहां से इस कपड़े को निकालेंगे तो आप जो भी गेऊं चावल हो या फिदान हो आप निकाल सकते हैं चले दोस्तों अंदर चलते आपको दिखाते हैं दोस्तों अभी वाग क्या वात अभी बिल्कुल जो घर का अंगन है उसमें आ चुके हैं दोस्तों अभी इस घर की जो है की काफी देख रेक होने के वज़ाए से यह घर अभी काफी अच्छे से वैसे पड़ा हुआ है अगर देखा जा तो इसका लगता टाइम से अगर मरम सकते हैं जो टाइल दिख रही है आपको यह जो पानी उपर से गिरता है बरसात का वो सिधर नीचे आ जाता है तो नीचे जो मिट्टी का दिवाल है उस पर कोई इफेक्ट नहीं होता है बाकी आप देख सकते हैं खाना पकरा है चूले पर दूस्तो आंगन के चारो तड़व बने होते हैं आप देख सकते हैं इस तरह से कई जो रूम है उस में दरवाजे लगे हैं और कई में नहीं लगता है और यह देख रहे हैं दूस्तो यह जो बांस होता है ना बांस होता है का ही अब मलतर से दर्म जिसमें लगा गया इसमें की सबस्वान हजास कर रहा था तो आप धेख सकते हैं ये बहुत हुआ का řिछ भी इसमें की की लिए बसस्वे還是 का बनाय गया है ए सको छिए बस तो की देश सकते हैं कितोता Бाला हुआ यहां पर मिट्टू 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 इधर देख ले बाई मिट्टू और दो सामने आप देख रहे हैं यह जानुवरों का घर जानुवरों का गर कैसा होता है मैं आपको दिखाता हूं यह सब्सक्राइब यहां जो इनका नाद होता है और हमारे यहां तो हुदि बोलते हैं हिशे को हुदी जानुवररों का घर है तो दोस्तो उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको बढ़िया लगी होगी और आपको अपने देश भारत देश का एक प्यारा सा गाओं का एक प्यारा सा घर आपको अच्छा लगा होगा तो दोस्तो मिलते हैं एक नई वीडियो में अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो मेरे चैनल इंडियन फ्लाइंग वर्ड को आप सब्सक्राइब करिएगा तो ठीक है दोस्तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक्यू धन्यवाद आप सभी का